अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Kaneez designer. देखिए दोस्तों, इस वीडियो में आज आप लोग को हम बनाना बताएंगे bedsheetdesign. तो बहुत ही प्यारी डिज़ाइन हम बताने वाले हैं, बहुत ही ईजी भी है, आप लोग बहुत ही आसानी से इसे बना लेंगे दोस्तों। तो वीडियो को आप लोग आखिर तक देखिए, तभी आप लोग को समझ में आएगा। दोस्तों वीडियो देखने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन मिल सके और आप लोग देख सकें हमारी हर नई वीडियो। तो चलिए हम डिज़ाइन को बनाना बताते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने कटे हुए पीसेज जो हैं ले लिए हैं और डिज़ाइन बनाने के लिए यहाँ पे हम चार कलर यूज करने वाले हैं। और हमने यहाँ पे लिया है pink colour, pink colour use करने वाले हैं और हमने लिया है मारून कलर, वाइट कलर और हमने लिया है फिरोज़ी कलर। तो आप लोग कोई भी कलर ले सकते हैं अपने पसंद का। और जो कपड़ा हमने लिया है क्रेप का, तो चलिए हम आप लोग को इसका मेजरमेंट दिखा दे रहे हैं और कितने पीसेस हमने लिए हैं यहाँ पे। तो, तो इसे ही हम लिया है साढ़े तीन इंच का और ये हमारा चार कोन का है और इसे हमने लिया है एक पीस। और यहाँ पे देख सकते हैं हमने मरून वाला जो पीस है हमने इसे लिया है चार इंच का, ये भी हमारा चार कोन का है। जितने हमारा ये पीस है चार इंच के और सभी तीनों हमारे चार चार इंच के हैं। और हमने इसे लिया है दो पीस है और इसके भी हमने लिया है दो पीस और यहाँ पे हमने लिया है चार पीस। तो हमारे सभी पीसेस साइज़ के हैं और हमारे छोटे हैं साढ़े तीन इंच के, इसे हम रख देंगे किनारे और बाकी के जो हमारे चार इंच के हैं सभी को हम यहाँ पे कट कर देंगे। तो बीच बीच से हमें मोड़ना है और इस तरीके से हमें काट लेने हैं, सभी को इसी तरीके से हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हमने यहाँ पे तीनों पीसेस को मतलब कलर के कट कर चुके हैं इस तरीके से। और, और हम आप लोग को इसको सिलना बताते हैं, स्टिच करना बताते हैं कैसे आपको डिज़ाइन को बनाना है। तो यहाँ पे हम पहले क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए जो हमारा फिरोज़ी वाला है इन वाइट और मैरून में आधा आधा रख देंगे हम और दोनों कलर में लगा के स्टिच करेंगे। तो यहाँ पे हम दो दोनों कलर के एक एक पीस निकालेंगे और दोनों को इस तरीके से हम रखेंगे। और यहाँ पे रखने के बाद हम अच्छे से इसे सिलाई कर देंगे और स्टिच कर देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने दो पीसेस को ऐसे सिल लिया है, देख सकते हैं हमने इसे ज्वाइंट कर लिया है। इस तरीके से हमारा हो जाएगा जुड़ने के बाद। अब इस तरीके से हमें सभी पीसेस के जो बचे हुए हैं इन सभी को वाइट और मैरून को हमें इस तरीके से सील लेने हैं। तो चलिए हम सिल के दिखाते हैं आपको। यहाँ पे देखिए हमने दोनों कलर के पीसेस जो हैं सील लिए हैं, देख सकते हैं आप लोग। इस तरीके से आप लोग को सील लेने हैं, स्टिच कर लेने हैं, ज्वाइंट कर लेने हैं। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, अब आगे आप लोग को दिखाएंगे कैसे क्या करना है। तो आप लोग को हम पहले देखिए यहाँ पे हमारा जो पिंक वाला पीस है उसे लेंगे और हम उठाएंगे मरून वाला पीस और हम देखिए इस तरीके से आपको रखने हैं। आप लोग देखें और इस तरीके से हमें रखने हैं पीसेस को, पिंक में मिलाना है मरून को और यहाँ पे हम सिलाई कर देंगे। तो सिलाई जो है आपको बराबर रखने हैं, कम ज़्यादा नहीं करने हैं। तो एक साइड में हम यहाँ पे पीस को उठाएंगे और इसे स्टिच कर देंगे। तो एक तरफ हमारा हो गया, फिर इसे हम घुमा देंगे। घुमाने के बाद हम दूसरा पीस उठाएंगे मरून वाला और यहाँ पे उसी तरीके से हमें रखना है जैसे हमने पहले रखा और इसे हमें अच्छे से सिलाई कर देने हैं। तो आप लोग ध्यान दें, सिलाई को बराबर रखें और कम ज़्यादा ना करें। तो यहाँ पे हमारी जो पीसेस हैं यहाँ पे जुड़ चुकी हैं। तो ये हमारी एक पट्टी तैयार हो गई है और इसे हम अब रख देंगे किनारे और फिर आगे का आप लोग को हम दिखाते हैं, इसे रख देंगे। फिर आगे आपको कैसे सिलना है आप लोग ध्यान से देखें। यहाँ पे मरून वाला हम पीस उठाएंगे और उसके बाद हम वाइट का पीस उठाएंगे और यहाँ पे देखिए हमें इस तरीके से फिरोज़ी को ऐसे बर्फ़ी के आकार में बनाना है और यहाँ पे हम दोनों पीसेस को अच्छे से सिलाई कर देंगे। तो यहाँ पे आप लोग देखें और समझें कि हमारे पीसेस जो हैं कैसी रखी जा रही हैं और किस तरीके से इसकी सिलाई की जा रही है। तो यहाँ पे हम दो पीस उठा करके ऐसे हमें सिल लेना है। फिर हम तीसरा पीस उठाएंगे और यहाँ पे मिलाएंगे। देखिए ऐसे मरून और हमारा फिरोजी मिलना चाहिए और ऊपर की साइड में हमारा वाइट आएगा और हम पीसेस को पकड़ लेंगे और इसे हम सिलाई को अंदर रखते हुए अच्छे से इसकी हम सिलाई कर देंगे। तो दोस्तों ध्यान से देखें आप लोग, आप लोग को समझ में आएगा किस तरीके से हमारी डिज़ाइन जो है बन रही है। तो यहाँ पे देखिए हमने दूसरा पट्टी भी तैयार कर लिया है। तो इसी तरीके से हमें एक और पट्टी तैयार कर लेने हैं। यहाँ पे जो हमारा पीस है इस तरीके से हमें एक और पट्टी तैयार कर लेने हैं, दो एक ही साइज़ के एक ही सेम सिलाई पे। तो यहाँ पे हमने देखिए दोनों को एक ही तरीके से सिलाई कर लिया, दोनों हमारा सेम पट्टी है। और यहाँ पे जो हमारा पहले वाला है उसे उठाएंगे, बीच में रखेंगे उसे और हम दूसरा वाला पीस को इस तरीके से रखेंगे, मिलाएंगे। यहाँ पे देखिए हमारा बर्फ़ी के आकार में इस साइड से भी आ रहा है, इस साइड से भी आ रहा है। तो चारों तरफ हमारा उसी तरीके से आएगा और हमारा जो ज्वाइंट है डिज़ाइन के हमें अच्छे से मिलाने हैं और इसे सिलाई कर देने हैं। तो अभी जो डिज़ाइन हमारा बन रहा है वो आप लोग को समझ में आएगा किस तरीके से हमारी डिज़ाइन जो है बन रही है और आप लोग किस तरीके से इसे बेडशीट बना पाएंगे। और आप लोग को आखिर तक देखिए, आप लोग को जानने को मिलेगा सब कुछ वीडियो में। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे हमारी जो सिलाई है हो गई है। हमने यहाँ पे देखिए दो पीस ज्वाइंट कर लिए हैं। फिर इसे हम घुमा देंगे, फिर दूसरा वाला तीसरा वाला पीस उठाएंगे इस तरीके से और ज्वाइंट को मिलाते हुए ऊपर से नीचे तक हम सिलाई कर देंगे। तो जो हमारे किनारे किनारे पीसेस लग रही हैं, पट्टी लग रही हैं, हमें सेम तरीके से सिलाई कर लेने हैं। और उसके बाद हमें बीच वाले पट्टी में इसे इस तरीके से रखते हुए हमें इसे स्टिच करके और जो ज्वाइंटें हैं अच्छे से मिलाने हैं और हमें नीचे तक आ जाने हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो सिलाई है हो चुकी है, हमारी डिज़ाइन देखिए यहाँ पे इस तरीके से हमने डिज़ाइन को बना लिया है और हमारी जो डिज़ाइन है रेडी हो गई है। इसी तरीके से आप लोग को भी बनाने हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इसे हम इसे अच्छे से प्रेस कर देंगे। यहाँ पे प्रेस करने के बाद फिर आप लोग को हम दिखाते हैं और समझाते हैं कि आगे आपको क्या करना है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं जो हमारी डिज़ाइन है हमने इसे प्रेस कर लिया है और हमारी जो सिलाई है वो अच्छे से बैठ चुकी है। तो आपको कैसे जोड़ना है, कैसे बेडशीट तैयार करना है, हम आप लोग को बताते हैं। जैसे हमने इसे पीस को लिया है उसी तरीके से आपको बहुत सारे पीस जो ज्वाइंट कर लेने हैं जितने कि हमारे बेडशीट में आएंगे। तो हम क्या करेंगे, पहले यहाँ पे पीस रखेंगे और हम पीसेस पीस मतलब रखेंगे, यहाँ पे पीस उठाएंगे और हम ज्वाइंट करते जाएंगे। तो हम पीस पीस ज्वाइंट करेंगे ऊपर नीचे और इस तरीके से जितनी लंबी हमें और चौड़ी चाहिए। हमें यहाँ पे पट्टी को नहीं लगाने हैं, बस हमें यहाँ पे पीस पीस जोड़ते जाने हैं। तो हम पीस पीस जब जोड़ देंगे, जो हमारी डिज़ाइन बनके तैयार होगी तो बहुत ही प्यारी लगेगी। तो हम पीस पीस जोड़ करके अपनी बेडशीट को अच्छे से तैयार कर लेंगे। तो आप लोग भी इस तरीके से बनाएं। तो लंबाई चौड़ाई में हमें जोड़ते जाना है जितना भी हमें लंबे और चौड़े में चाहिए, मतलब ऊपर और नीचे, जिस सिंगल या डबल जो भी आप बना रहे हैं। तो वह हम जब क्या करेंगे, यहाँ पे पीस पीस जब ज्वाइंट कर देंगे तो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं इस तरीके से हमारी जो बेडशीट है बन के तैयार होगी। बहुत ही प्यारी, बहुत ही खूबसूरत बन के तैयार होगी, बहुत ही प्यारी लगेगी बनने के बाद। आप यहाँ पे भी जब बेडशीट को ज्वाइंट कर लेंगे और आप किनारे किनारे पट्टी भी लगा सकते हैं लास्ट में। तो इस तरीके से आप लोग भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग हमसे बनवाना चाहते हैं या फिर डिज़ाइन को मंगवाना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप लोग हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं या व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं। दोस्तों आप लोग को बता दें हमारा एक फर्स्ट चैनल भी है जिसका नाम है KF Silaicentre. वहाँ हम अच्छे अच्छे वीडियो डालते रहते हैं, बहुत सारे bedsheetdesign आप लोग को उस पर मिल जाएगा। उसका लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग वहाँ से जाके हमारे फर्स्ट वाले चैनल पर जा सकते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी हमारी वीडियो आप लोग को नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, पसंद आई हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ, तब तक रखें हमें दुआओं में याद अपना और अपनों का रखें खूब ज़्यादा ख्याल। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, बाय।